हेलो दोस्तों, वेलकम टू मेरा यूट्यूब चैनल Hari Technical. और आप सब दोस्तों को मेरा इस चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो पहले Subscribe कर दीजिए, Like कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। उससे क्या होगा, फर्स्ट फर्स्ट में जो भी वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और मेरा लेटेस्ट लेटेस्ट वीडियो आप फर्स्ट फर्स्ट देख सकते हैं। आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और आपका घर का जो एलईडी है आप खुद से ठीक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, Like कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, आप बेल आइकन दबाना मत भूलिए। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ, बहुत दोस्त लोग कमेंट किए हैं, मैं तो आज मैं संडे को कमेंट का आंसर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहला जो मैं कमेंट लिया हूं उनका नाम है किशन बारिक, किशन किशन कृष्णा बा, बारिक नाम है उनका। और वो भेजे हैं, वो लिखे हैं कि सर्किट में में क्या प्रॉब्लम है, कैसे मालूम करे बताओ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, दोस्त आपको मैं बता दूं सर्किट में क्या प्रॉब्लम है वो कैसे मालूम करे, वो तो आप ही आप, आप क्या प्रॉब्लम है वो खुद से मालूम करना पड़ेगा। और नहीं मालूम हो रहा है तो मेरा वीडियो देखिए, मेरा वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा चार पाँच छः का, जितना दे सकता हूं आप देख लीजिएगा। उसमें जाके क्या फॉल्ट में किस तरह से रिपेयर होता है, आप मेरा वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि कौन सा प्रॉब्लम क्या होता है, पहले वो जानना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और इसमें और आपको क्या जानना पड़ेगा कि ये अपना जो पार्ट्स है ये क्या कौन सा पार्ट्स क्या काम करता है, तब आपको खुद से प्रॉब्लम सॉल्व करने सकेंगे। ठीक है दोस्तों, ये आपका हो गया पहला कमेंट का आंसर। और दूसरा कमेंट आप लिखे हैं, अगर शॉर्ट करने से भी बल्ब ब्लिंकिंग करे तो क्या करें। तो दोस्त मैं आपको बता दूं आपको कि अगर शॉर्ट करने से भी ब्लिंकिंग करे तो आप दो काम कीजिए। देखिए ब्लिंकिंग का सिर्फ दो प्रॉब्लम होता है। ये आप देख लीजिए, छोटा वाला जो सर कैपेसिटर है ये ख़राब हो जाने से ब्लिंकिंग करता है, और नहीं तो इसमें इस एलईडी में कोई भी शॉर्ट हो जाएगा एक तभी ब्लिंकिंग होता है। तो आप क्या कीजिए, पहले ये एमपीसीबी चेंज करके देखिए, अगर ओके होता है तो ठीक है, और नहीं होता है तो आप ये इस छोटा वाला कैपेसिटर को चेंज कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका आंसर मिल गया दूसरा कमेंट का। अब नेक्स्ट ले रहे हैं, ये, ये आपका तीसरा भी कमेंट है कि कृष्णा बारिक का एमओबी और पीएफ सीरीज से चेक होगा तो बल्ब। तो दोस्त मैं आपको बता दूं, सीरीज से एमओबी चेक नहीं होता है। ये देखिए इस सर्किट में एमओबी का जगह ये है, इसमें एमओबी नहीं है। तो दोस्तों दोस्त आपको बता दूं, अगर एमओबी नहीं भी रहने से आपका एलईडी ग्लो करेगा, लेकिन लेकिन मैं आपको बता दूं एमओबी चेक करने के लिए मल्टीमीटर चाहिए, तो आप फर्स्ट मल्टीमीटर ले लीजिए, सीरीज से टेस्ट नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, ठीक दोस्त आपको आंसर मिल गया। तो थर्ड कमेंट का भी आपको आंसर मिल चुका है। ठीक है, अब नेक्स्ट मैं ले रहा हूँ, अखिलेश्वर कुमार का। तो इन्होंने लिखा है कि सर मेरा पास जो सर्किट है उसका सिर्फ बड़ा कैपेसिटर हंड्रेड वोल्ट और हंड्रेड यूएफ और प्रॉब्लम धीमा जलने का है, ब्लिंकिंग होता है। तो दोस्त मैं आपको बता दूं, आपका जो बड़ा कैपेसिटर है ब्लिंकिंग इससे नहीं होता है। आपका इसलिए बड़ा, ये तो आपको वैल्यू लिख, अब वैल्यू लिखे हैं कैपेसिटर का हंड्रेड वोल्ट और हंड्रेड यूएफ। तो कोई भी नौ वाट का जो एलईडी है उसमें हंड्रेड, हंड्रेड वोल्ट और हंड्रेड यूएफ का ही कैपेसिटर लगता है, ठीक है दोस्त। अब देखिए मैं बता रहा हूँ छोटा वाला तिरसठ वोल्ट का होता है, ठीक है। तो आपका प्रॉब्लम मैं बता रहा हूँ ब्लिंकिंग का। तो देखिए आप क्या कीजिएगा, मैं पहले भी पहले कमेंट के जो है आंसर दिए हैं वो सेम होगा। आप पहले छोटा वाला कैपेसिटर चेंज करके देखिए, आप देखिएगा इसमें फूला वूला है कि नहीं, ये ऊपर वाला अगर फूला होगा तभी भी ख़राब हो जाता है। इसको चेंज करके देखिए, अगर इससे ब्लिंकिंग सही नहीं होगा तो आप एम पी सी भी चेंज कीजिए, ठीक है। उसके बाद आपका ब्लिंकिंग सॉल्व हो जाएगा। अगर खाली बड़ा वाला कैपेसिटर है तो आप क्या कीजिए, बड़ा वाला कैपेसिटर खाली चेंज कर दीजिए, आप पी सी बी चेंज करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपका आंसर मिल गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट मैं आपका ले रहा हूँ लाल बाबू भगवान लालू, हाँ ये लिखिए, बार बार ब्लिंकिंग करता है और तो उसका क्या फॉल्ट है। बार बार ब्लिंकिंग कर रहा है माने आपका क्या, आपका क्या माने आप रिपेयर किए हैं उसके बाद बार बार ब्लिंकिंग कर रहा है कि बार बार ब्लिंकिंग करते रहता है फास्ट फास्ट। तो आपको मैं आज देखिए जितना कमेंट मिला है सब ब्लिंकिंग का ही प्रॉब्लम है, तो आप ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए और अपना एलईडी ओके कीजिए। देखिए छोटा कैपेसिटर चेंज करके देखिए, चेंज करके देखिए और ये आपका एमपीसीबी चेक चेंज चेंज करके देखिए, ठीक है दोस्त। तो आपका ब्लिंकिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर इससे भी अगर आपका ब्लिंकिंग सही नहीं हो रहा है तो मैं नेक्स्ट आपको हमको कमेंट कीजिएगा कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका आंसर दूंगा, ठीक है दोस्त। अब नेक्स्ट मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, एक दोस्त ने भेजा है कि भले एम पी सी में प्लस माइनस के कैसे मालूम करें। तो दोस्त मैं आपको बता दूं कि कोई भी एम पी सी बी में देखिए ये माइनस का साइन होता है, ये प्लस का साइन होता है, ठीक है। देखिए दिखाई दे रहा है। अगर ये आपको इसमें भी समझ में नहीं आ रहा तो देखिए ये रेड कलर का तार होगा इसका और इसका ब्लैक कलर का होगा। हर एक एलईडी में रेड और ब्लैक होता है, इससे समझिए। अगर इससे भी अगर नहीं आपको समझ में आ रहा है तो आप क्या कीजिएगा, इसको एक, इस बार जैसे सोल्डिंग किया वैसे सोल्डिंग कर लीजिएगा, उसके बाद इसको बदल के देखिएगा तो आपका अगर जला तो ठीक है और नहीं जला तो फिर चेंज कीजिएगा तो आपका ओके हो जाएगा, ठीक है दोस्त। अगर आप लोगों का ये सब कमेंट का आंसर मिल गया। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। और जो नए नए दोस्त हैं जिस जो एलईडी के रिपेयर कर लिए अभी सीख रहे हैं नए मैकेनिक, अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका नेक्स्ट वीडियो में आंसर दूंगा और अपना एलईडी ओके कीजिए। Thank you for watch Hari technical, thanks.